Hello friends, welcome again on my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे python के bitwise AND operator के बारे में। तो मैंने जैसे आपको bitwise operator की इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने बताया था कि जो bitwise operators होते हैं वो बिट्स पे काम करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि कैसे हम अपने किसी नंबर को बाइनरी नंबर में यानी कि बिट्स में चेंज कर सकते हैं और बिट्स को एक नंबर में कैसे चेंज करते हैं, वो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन और बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका जो लिंक मैं ऊपर आई लिंक आई आइकन पे आई बटन पे दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हो। और आज के वीडियो में हम सिंपल मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम bitwise AND operator को यूज करते हैं और कैसे वो वर्क करता है बिट्स के ऊपर। तो चलिए let's say अगर मैं यहाँ पे लिखूँ सेवन और यहाँ पे लिखूँ एंड और यहाँ पे लिखूँ एट, तो इसका जो आंसर आएगा वो जीरो आ रहा है। ठीक है जी, ये मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि ये जीरो कैसे आ रहा है। और अगर यहाँ पे मैं लिखूं, यहाँ पे let's say मैं लिखूं फाइव एंड टू, तो इसका जो आंसर आया है वो भी जीरो आ रहा है। तो मैं इसका आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे इसका जो आंसर है वो जीरो आ रहा है और कैसे हमारा जो bitwise AND operator है ये काम करता है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, मैं सिंपली एक ट्रूथ टेबल क्रिएट करूंगा AND operator का, bitwise AND operator का। ठीक है जी, तो let's say यहाँ पे हमारे पास इसको ऐसे डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास बिट्स हैं, ये है जीरो जीरो, यहाँ पे हमारे पास जीरो वन, ठीक है, यहाँ पे है वन जीरो, यहाँ पे है let's say one one. तो ये हमारे पास बिट्स हैं। तो जो AND operator है, अगर मैं इन पे AND operator अप्लाई करूं तो AND operator का जो रिजल्ट है वो आपको मालूम ही है कि कैसे इसका रिजल्ट आता है, क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी इसके इंट्रोडक्शन वीडियो में एक्सप्लेन कर कर दिया है। मैं एक बार फिर से कर देता हूँ। तो अगर तो हमारी दोनों बिट्स जीरो जीरो हैं तो जो AND operator है, ठीक है जी, ऐसे है हमारा bitwise AND operator. तो जो अगर दोनों बिट्स जीरो जीरो हैं तो इनका इसका रिजल्ट क्या आएगा, जीरो आएगा। अगर दोनों बिट्स एक, दोनों में से एक बिट भी जीरो है तो AND operator का रिजल्ट क्या आएगा, जीरो आएगा bitwise AND का। तो यहाँ पे भी इसमें से भी जो वन जीरो है इसमें से भी एक बिट जीरो है तो इसका रिजल्ट जीरो आएगा। तो जो ये वन वन है तो ये दोनों बिट्स वन है तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा। अब जब हमने वहां पे लिया था सेवन एंड एट, तो ये क्या कर, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेवन को बिट्स में चेंज करेंगे। तो सेवन को बिट्स में चेंज करेंगे तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट आएगा जीरो। सेवन को अगर बाइनरी में चेंज करोगे जीरो वन वन, ठीक है, इसका रिजल्ट ये आएगा। और एट का रिजल्ट क्या आएगा बाइनरी में, एट का रिजल्ट आएगा वन जीरो जीरो और जीरो। ठीक है जी, अब जब इन दोनों पे हम AND operator अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा सेवन और यहाँ पे हमारा आ जाएगा एट।
ठीक है जी, जब हम इस पे AND Operator अप्लाई करेंगे तो ये देखिए इन दोनों, सबसे पहले इन दोनों बिट्स पे जो है AND Operator अप्लाई होगा। तो वन जीरो दोनों में से एक बिट जीरो है तो इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, जीरो। फिर इन इन दोनों बिट्स पे होगा तो इसमें से भी एक बिट जीरो है तो इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, जीरो। अब इसका जो रिजल्ट है वन जीरो का वो भी रिजल्ट क्या आ जाएगा, जीरो, और ये भी जीरो वन है तो इसमें से भी एक बिट जीरो है तो इसका रिजल्ट भी क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। तो जब हम इसको डेसिमल में चेंज करेंगे तो डेसिमल में चेंज करके इसका रिजल्ट क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे वर्क कर रहा है हमारा AND Operator. तो अगर दोनों बिट्स में से एक भी बिट जीरो है तो उसका रिजल्ट क्या आता है, जीरो आता है, और अगर दोनों बिट्स वन है तो AND Operator का रिजल्ट क्या आता है, वन आता है। तो ऐसे वर्क करता है हमारा bitwise AND operator. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.